नमस्कार दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एन आर ट्रिपल वन डी आईसी तो इस आईसी के बारे में आज करेंगे यह यूटूब के अंदर बहुत ही कम देखने को मिलती है इसी बेसिकली साइसी का परपस है यानि यह किस तरह काम करती है यानि लो एफिसेंसी को हाई में कर देती है जैसे मानके चलिए आपके पास वोल्टेज जो है कम वोल्टेज है मानके चलिए 10 वोल्ट या 12 वोल्ट है उसको यह डिरेक्टली आईसी 24 से 30 वोल्ट के अंदर कर देती है यानि वोल्ट को लो फ्रक्वेंसी को हाई फ्रक्वेंसी के अंदर कर देती है इस essence का basically प्रयोग वहां पे किया जाता है जहां पर low आपके पास voltage यहां लो इस्सिस्टम आपके पास आज यह यहोग वोल्ट है तो उस लोग को हई वोल्ट के अंदर convert करकर प्लस 4 अम्पेर का को है प्रवाइड करेधिया इसी 111-D तो मेरे पास हमारे एक सस्क्राइबर जुनोंने एक कमेंट किया था तो उनका नाम तो वैसे mention यहांपे नहीं किया गया है तो उन्होंने यहांपे नाम अपना mention ही किया है तो उन्होंने सिर्फ IC के बारे में लिखा है कि IC नंबर है सरक जो Y Y H तो उस IC की जिगा कौन सी IC लगा सकते हैं और इस IC की वर्किंग किस तरह कैसे काम करती है आज इस IC के बारे में करेंगे तो चैप्टर शुरू करने से परने सबसको सभी को नमस्कार और जिन्हों ने अभी तक चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को यह यह 11 one आए सी तो यह टोटल 8 पिन के अंदर होती है यह और डिप टाइप के अंदर आती है और कई वड़ी मुझे क्या comment आते के रहते हैं कि सर जो हमारे इंटरनल हिसे के अंदर जैसे आप इंटरनल हिस्या करवाते हैं उसके अंदर जैसे यह लिखा हुआ है UVLO या TSD OVC ठीक है तो इनका मतलब क्या होता है इससे क्या काम होता है क्या इसका मतलब है तो मैं आपको बिसकी बता जिता हूं कि जो हमारा UVLO लिखा होता है उसका मतलब Under Volt and Lookout System यानि यह उस Voltage को देखता रहता है जो Under Volt है यह उसके अंडर में चल रहे हैं जैसे वोर्ट बढ़ नहीं रहें कौम और ज्याद़ अगर वोर्ट तो यह सैक्षिन एक बना होता है जो वोल्ट को चेक करता रहता है और एक बना होता है OCP OCP यानि Over Current Protection यानि अगर किसी भी कारण उस IC के अंदर कोई भी वोल्ट की फ्लेक्चुरिश होती है या कहीं शौर्ट सरक्ट होता है तो उस समय एक सेक्षन बनाता है OCP यानि Over Current Protection सेक्षन बनाता है उससे में वो सेक्षन काम करके IC को Turn Off करवाता है यानि Off करवा देता है और एक IC के अंदर बनाता है TSD यह लिखा हुआ जो TSD यानि Terminal Shutdown स्ट्री थर्मल शट्डाउन सिस्ट्म होता है यह लिखा हुआ यहां पर थर्मल शट्डाउन सिस्ट्म यह होता है कि जैसे IC Over Temperature गर्म होती है उस समय यह इस IC को जो TSD लगा होता है यह उसको सेंस करके IC को Shutdown करवा लता है ताकि IC Blast ना हो तो इस तरह यह सेक्षन अलग-लग होते हैं और उसी दार पर काम करते हैं और इसके अंदर कौन कौन सी पिन कैसे काम करते है इसके बारे में करेंगे सबसे पहले यह हमारी Dip keyword के अंदर आती है, आठ पिन के अंदरी सी होती है और इसकी pin number जो एक है, वो BS की pin होती है, pin number 2 input की pin है, pin number 3 SW yannair output की pin है, pin number 4 ground है, pin number 5 FAV yannair feedback की pin है, pin number 6 जो है high set की pin है, pin number 7 enable की pin है, pin number 8 SS की pin है, अब इन पिन का mean क्या है यह पिन किस तरह काम करती है इसके बारे में थोड़ा से कर लेते हैं तो सबसे पहले जो हमारी पिन नंबर 1 के बीएस एसकी पिन होती है कहां से दी जाएगी जो पी नमबर तीन के उपर जो यह हमारा पीन मिलते रहें और आइस इसी हमारी आउटपट दे तहीं रहे उसके पार प्र nhॉंबर आता है दो यह है इन्पुट की यानि इस आइसी को सप्पलाई ज bowling justo है इन्पृ्ट सप्लाई कितने डेनी है वह यानि इस प्र मेरं संप्लाई नम्बर है क्या तो पर दिये जाएंगे इंपृट सप्लाई तो पर यक्लाइगी डिन वर उसी नाम पर इस पिन का नाम रखेगा SW यानि स्विचिंग पिन होती है यह हमारी जो होती है आउट्पुट की पिन होती है यानि इसे वोल्ट आउट होते हैं और उसके बाद पिन नमबर चार जो वो पिन नमबर चार से दिये जाएंगे पिन नमबर पांच यानि फीडबैक की पिन होती है फीडबैक वोल्ट कहां से आएंगे हमारे पास पिन नमबर जो हमारी पांच है उसकी उपर वोल्ट जो SW से वोल्ट आउटपुट होंगे वो एक रिजिस्टर ग्राउंड और एक उसी स्प्लाई में यानि पोस्टी स्प्लाई में लगाके फीडबैक पिन के उपर पोस्टी वोल्ट फिक्स कर दिये जाएंगे फूर गिजापल मैं अगर 20 वोल्ट यहां पर फिक्स कर देता हूं एक रिजिस्टर लगाके दो रिजिस्टर लगाके तो आउटपुट के रूप में हमें फिक्स 20 वोल्ट मिलते रहेंगे पिन नमर छे जो है आई सेट की पिन होती है यानि यह क्या का अटजेस्टेबल पिन होती है जो OCP और OCP जो हमारा है करंट अटजेस्टेबल पिन होत की पिन होते हैं यानि इस IC को on या off करने के लिए pin number 7 enable pin का प्रियोग किया जाता है जैसे pin number 7 के ओपर high word देंगे तो या i.c on हो जाएगी अगर pin number 7 के ओपर low word देंगे तो i.c. ये off हो जाएगी ठीक है जी तो on और off करवाने के लिए pin number 7 का pin का प्रियोग किया जाता जो enable की pin होती है pin number 8 है वो SS की pin है यानि soft start की इस IC को बारबर start करने के लिए SS pin का प्रियोग किया जाता है इस pin के ओपर एक capacitor लगा के ground कर दिया जाता है ताकि इसको soft start voltage input यानि मिलते रहे है और IC हमारी on रहे तो ये तो थी इसकी pin detail अब बात कर लेते हैं जो इसके अंदर internal हिसा किस तरह बना हुआ है तो ये IC के अंदर internal हिसा बना हुआ है क्या कुछ बना हुए इसके अंदर हम देख सकते हैं सबसे पहले तो जो हमारी दो number pin है जो input supply की pin है इस pin के उपर दो MOSFET लगाए गये हैं जो कि हाई वोट के लिए काम करते हैं तो पिन नंबर का जो पिन नंबर तीन है वह SW पिन होते है जो इन्हीं MOSFET के द्वारा output जो हमें मिलेगा वह इसी pin के द्वारा मिलेगा जो कि यह MOSFET का जो output इस है वह SW पिन के साथ जोड़ा जाता है यानि यह source point रही है drain point और उसके बाद pin नंबर जो 5 हमारा feedback है यानि वह pin नंबर जो SW की output पिन है उसके उपर एक register लगाके और एक register ground करके इस pin के उपर fix बोल्ट कर दिया जते है feedback pin नंबर 5 के उपर ताकि output हमारा fix रहे ठीक है और एक SS की soft start की जो मैंने आपको बताए थे इस पे capacitor लगाके ground कर दिया जाता है ताकि यह soft start वोल्ट आउटमेटिक इसके मिलता रहे तो IC on रहे अगर आपके IC on नहीं हो रही है या प्रॉपर तरिके से एक बार on के off और यह काम सही नहीं कर रही है तो आपको यह PF कबेस्टर जुरू चेक करना पड़ेगा जो पिन नमबर 8 पे लगाए गया है और जो इसकी पिन नमबर 4 है वो GND यह नि ग्राउंड है और पिन नमबर जो आई सेट है आई सेट की पिन जो है पिन नमबर 6 है इसके ओपर आई सेट है यानि इसको भी एक रिजिस्टर लगाके ground कर दिया जाता है ताकि यह IC को on रखे से और हमारा आउटपुट है यहनों SW पिन से हमारा आउटपुट स्टार्ट रहे और पिन नमबर जो इनेबल की पिन है उसके ओपर on और off सेक्शन इंटरनल तोर पर बनाया गया है वो IC को on और off करने के लिए SW इनेबल पिन का प्रियोग किया जाता है जिसके अंदर P रेग तो यह तो थी इसकी जो हमारी IC की जो इंटरनल है और पिन नमबर एक जो BS की पिन है इसके ओपर मैंने बताया आपको एक रिजिस्टर लगाके और एक डायड लगाके जो हमारा input section है उसे वोट दे दिये जाते है जिसे यह driver regulate करता रहता है हमारा section जो मौसपड इंटरनल तोर पर लगे है यह on होके हमें output रेगुलर देते रहते हैं तो यह तो था आय एं1 if Dasi का तो इसके अंदर जो पिन नंबर एक की पिन अपर दो फिरेateurs को अपकर यह थी तीस वोल्ट यहां तीस वोल्ट का कर्णंट आउट तीस वोल्ट देगी और चार अंपेर के अंदर और बात आया थी इसको इनेबल यह नहीं साइसे कौन करने के लिए इस पर हाई वोल्ट की स्प्लाइ दी जाती है जो कि आरवन रिजिस्ट्र के द्वारा पिन नंबर साथ पे दिये जाते हैं पोस्टी वोल्ट तो आप यहां पर पोस्टी वोल्ट जुरू चेक करना अगर यहां पर आपका आउटपुट आना चाहिए अगर नहीं आ रहा तो ऐसे पिन पे लगाओ पी एफ को आप शौट के लिए चेक किजिए ठीक है जी तो ऐसे आप इसको चेक कर सकते हैं पिन नंबर चार जो एसे इसको लिए पर यहां के ग्राउंड कर दिया जाता है ता कि इसके फीडबैक के वोल्ट को को फिक्स कर दिया जाए ता कि हमारे यहां पर फिक्स हो जाए जो के आउटपुट के रूप में हमें मिलने है तो इस तरह यह इंटर निशा आ आउड़ोर इस जैसे हम आईसी कहीं पर इस्टॉल करते हैं तो इसका यह अलग से इसब नायग है अब यहां पर मैं मेंशन कर देता हूं जो इसके इकवल नंबर है तो अगर यह आईसी आपको प्राप्त नहीं हो रही है तो इस आईसी की जिएक आप कुछ सी लगा सकते हैं वो मैं यहां पर थोड़ा सा मेंशन कर देता हूं तो सबसे पहले एन आर कि एक 110 ए आइसी यह आइसी लगा सकते हो और एक एन आर ट्रिपल वन ए आइसी एक यह पर यो कर सकते हो और एक है अमारी एन आर 119 स्वरी इसको थोड़ा सबुआ अच्छे से लिखता है 119 ए मोडल यह लगा सकते हो अगर इन में से अगर एक और आइसी होती है एन आर एक सो सतरा के आइसी इसका भी प्रियोग कर सकते हो अगर इन में से कोई भी आइसी अवेलेबल नहीं आपके पास है अगर आपको नहीं मिल रही कोई भी आईसी इन में से एक तो आप क्या कर सकते हो एक आईसी मोसली जो हमारी टावर के अंदर आती है जब एकसेल सतर पंदर है उसी तरह की एक मॉडल आता है जिसको बोलते है एस वन यानि एस एल असी पचास यह आप परियोग कर सकते हैं इसकी पिन डेटेल मैं आगे वीडियो में बना दूँ है एस एस एसी पचास आईसी तो यह आईसी लगाके भी आप इसी सेक्शन को ऑपरेट करवा के आउटपट ले सकते हैं तो यह इसके इक्वल नंबर है जो आपको काम में आएंगे तो यह थी आज की वीडियो हमारी जो की है लो लो फिरकेंसी को हाई फिरकेंसी में कनवर्ट करने के लिए जो आईसी प्रयोग में ली जाती है एन आर ट्रिपल वन डी आईसी तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगिए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों गंदर शेर करें अगर आपके पास और भी कोई इसी तरह का टॉपिक है आ लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद जी